हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपने इंग्लिश के लेटर सेक्शन को आगे बढ़ाने जा रहे हैं दोस्त। पिछले वीडियो में हम लोग क्या सीखे थे कि लेटर क्या होता है, लेटर कितने तरह का होता है, लेटर को लिखते कैसे हैं। जैसे हम लोग क्या सीखे कि Formal letter होता है और Informal letter होता है। लेटर को लिखने का पैटर्न हम लोग सीखे थे। जैसे फॉर्मल में बहुत सारा कैटेगराइज हम लोग करते हैं, इनफॉर्मल में भी हम लोग कैटेगराइज करते हैं दोस्त। हम लोग फॉर्मल में सीखे थे कि Letter to Editor हो सकता है, कोटेशन हो सकता है, सेल्स लेटर हो सकता है, कवरिंग लेटर हो सकता है, एप्लीकेशन हो सकता है, बहुत सारा चीज़ हो सकता है। उसमें आज हम लोग एक सेक्शन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं बाबू। आज हम लोग सीखेंगे कि Letter to Editor मतलब Editor को हम लोग चिट्ठी कैसे लिखते हैं, मतलब संपादक को। क्लियर है? तो हम लोग क्या किए हैं कि यहाँ पर फटाक से लिख लें सो that कि हमारा टाइम यहाँ पर बचेगा बाबू लिखते समय के लिए। तो ये जो, अ, Letter to Editor है इसको हम लोग लिखने सीखेंगे और इसका जो टाइटल है कि एक बंदा जो है लाजपत नगर फेज 2 में रहता है, ओके, और उसका वहां पर सड़क खराब है और वो बहुत सारा कंप्लेन किया है अपने म्यूनिसिपैलिटी को, बट वहां से कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है। तो वो क्या करता है, Editor को लिखता है, टाइम्स ऑफ इंडिया के Editor को कि, अ, सर देखिए ऐसा ऐसा बात है और आप प्लीज़ एक बार अपने पेपर में मेरी बात को, मतलब जो हमारे यहाँ का जो इश्यूज है उसको अपने पेपर में डाल दीजिए सो that कि जल्दी से जल्दी इसके ऊपर एक्शन लिया जा सके। ओके, हम आपको एक बेसिक बता दिए हैं। अब यहाँ पर देखिए कैसे लिखते हैं, यहाँ आपको समझना है बाबू। देखिए जब भी हम लोग, अ, Formal letter स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट करते हैं सेंडर एड्रेस से, मतलब जो ब-, आदमी चिट्ठी लिख रहा है, लेटर लिख रहा है, वो सेंडर होता है। ठीक है, वहां से स्टार्ट करेंगे। तो you need to write the address of sender at first. Sender जो है उसका एड्रेस यहां पर है, ये देखिए ये सेंडर का एड्रेस है, मतलब जो चिट्ठी भेज रहा है, मतलब यहां गणेश अरोरा जो है ये चिट्ठी भेज रहा है। तो Ravi Datta apartment, lane number 1, phase 2, Lajpat Nagar, New Delhi, आप ये एड्रेस डाल दिए। जनरली आजकल क्या होता है कि क्वेश्चन में आपको ये लिख के आता है हु इज द सेंडर, तो आपको यहां पर जो सेंडर लिखा रहेगा क्वेश्चन में आपको वहां उसका एड्रेस डाल देना है। एक लाइन छोड़नी है, एक लाइन, हम लाइन के लिए क्या कर रहे हैं, यहां पर एक एंटर का, जैसे हम लोग, अ, कंप्यूटर होता है ना, एंटर मारते थे एक लाइन, अ, बढ़ जाता है, तो हम एक ऐसे एंटर वाला साइन दे दे रहे हैं, मतलब एक लाइन आपको छोड़ना है, डेट डाल देना है, फिर एक लाइन छोड़ना है, यहां पर फिर एक लाइन छोड़ने के लिए हम इंडिकेशन डाल दे रहे हैं, एंड देन Editor, क्योंकि आप लिख रहे हैं चिट्ठी, किसको लिख रहे हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया को। समटाइम्स आपको पेपर में, आपको क्वेश्चन पेपर में ये लिख के आता है कौन से पे, अ, मतलब पेपर को, अ, आप लिखी, चिट्ठी लिख रहे हैं, और कहीं-कहीं पे लिख के नहीं भी आता है कि किसको आप लेटर डाल रहे हैं। तो अगर नहीं लिखा रहे तो आप अपने हिसाब से लिख लीजिए, अगर मेंशन हो तो आपको वही लिखना पड़ेगा। क्लियर है? यहां डाले, उसके बाद फिर एक लाइन छोड़ेंगे, फिर सब्जेक्ट लिख देंगे। ओके, सब्जेक्ट में जनरली क्वेश्चन में जो दिया रहता है वही सब्जेक्ट आपको यहां पर मेंशन करना होता है। क्लियर है? इसके बाद फिर आपको एक लाइन छोड़ना है, जैसे इसको हो जाए फिर एक लाइन छोड़ देंगे, एक लाइन छोड़ेंगे, फिर सर या मैडम, अगर आपको पता है कि वहां पर कोई सर है, if it is known to you तब ठीक है, अगर नोन नहीं है तो आप वहां पर सर लिख के काम चला सकते हैं। सबसे पहला क्या होता है, जब सर लिख के स्टार्ट करते हैं तो you need to introduce yourself first, because editor doesn't know who is the writer actually. तो Editor को तो पता नहीं है, तो what I to do is you need to introduce yourself first. सबसे पहले आप खुद को बताते हैं। ऐसा इसमें नहीं कि इंट्रोड्यूस करने के लिए आपको 75 लाइन लिखना है, it is not required, just your name is enough, where you are residing that is more than enough, कि कौन बच्चा चिट्ठी लिख रहा है और किस कारण से लिख रहा है, कहाँ का बच्चा है, that is क्यों कारण से लिख रहा है, it is mention your subject, लेकिन कहाँ का लिख रहा है, कौन लिख रहा है, ये एक लाइन में just you need to put over here. आप इसको यहां पर बता दिए I am Ganesh, और क्या करना चाहते हैं, and would like to bring to your notice that people in and around Lajpat Nagar phase 2 have been facing difficulties in traveling back and forth because of the bad condition of road. मतलब क्या हो गया कि मेरा नाम गणेश है, हो गया पहला नहीं खत्म, and I would like to bring to your notice, मतलब मैं आपके ध्यान में इस बात को लाना चाहता हूं, मैं इस बात को आपके ध्यान में लाना चाहूंगा। किस बात को? कि people in and around Lajpat Nagar, मतलब लाजपत नगर के इलाके में जो लोग रहते हैं उस आस पड़ोस के इलाके में फेज 2 में, ठीक है, have been facing difficulties, उनको बहुत तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। किस बात के लिए भैया? In travelling back and forth because of the bad condition of road. वहां की जो सड़क की जो अवस्था है वो इतनी बुरी है कि लोगों को आने और जाने में बहुत सारी तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। क्लियर है? चलो यहां तक हो गया। यहां बैक एंड फोर्थ एक फ्रेज का यूज किया बाबू, ये फ्रेज का यूज किया, ठीक है। तो आप जितना हो सके, अगर आपको याद होगा तो आप फ्रेज का यूज करेंगे, नहीं याद होगा तो सिंपल सेंटेंस का आप यूज कर लेंगे। हम यहां भी यूज किए इसलिए आपको बता दिए। We have appealed to the municipality but there has not been any development on the issue so far. मतलब हमने क्या किया है, म्यूनिसिपैलिटी से अपील की है, मतलब हमने अपील करा है पहले से म्यूनिसिपैलिटी को। अब कोई, अब Editor को चिट्ठी लिखे हुए बोले कि भैया आप कर दीजिए, बोले क्यों कर दे भाई, क्या है, कोई भी ऐरा गैरा तो कराएगा, कोई मैसेज बोलेगा भैया छाप दीजिए, हम छाप दें, नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो आपको बताना पड़ेगा भैया हम ऑलरेडी ट्राई कर चुके हैं, मल्टीपल टाइम्स ट्राई किए हैं, बट कोई भी काम नहीं हो रहा, रिजल्ट इज नॉट कमिंग। ठीक है, तो आपने अपील किया किसको, म्यूनिसिपैलिटी को, लेकिन but there has not been any development, मतलब उसमें कोई भी विकास नहीं हुआ। आपने बार-बार जाकर कहा, लोगों को बोला, बट कोई उस पर किसी कान पे जू नहीं रेंग रहा। ठीक है, इस मुद्दे पे, किस मुद्दे पे, मतलब ये वाले सब्जेक्ट पे अब तक। तो क्या है भैया, as private appeals to their office have had no effect, perhaps a little publicity will do no harm. मतलब कि अगर हम एक नॉर्मल रेसिडेंट हैं लाजपत नगर के, मतलब जो आदमी लिख रहा है, गणेश जो लिख रहा है वो क्या है, वहां का एक नॉर्मल रेसिडेंट है, वहां का रह-, रहने वाला आदमी है। वो अगर बोलेगा किसी को तो बोलेगा अरे यार तू ही को सबसे ज्यादा टेंशन है, बाकी पूरा दुनिया को टेंशन ही नहीं है, सबसे ज्यादा टेंशन तू ही को हो रहा है। एक नॉर्मल आदमी हो गया, एक आम इंसान हो गया, अगर वो लिख रहा है तो कोई उस पर ध्यान नहीं दे रहा है। ठीक है, लेकिन यही अगर पेपर में छप जाएगा तो कोई ज्यादा तकलीफ तो नहीं होगी, कोई हार्म तो नहीं होने वाला, किसी को नुकसान नहीं होगा, बट लोगों का ध्यान बहुत जल्दी चला जाएगा उसके ऊपर। तो क्या बोलता है, as private appeals to their office have had no effect, कोई इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। Perhaps a little publicity will do no harm, मतलब हो सकता है कि इसमें थोड़ा करेंगे तो किसी को नुकसान नहीं पहुंचेगा, किसी के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, नाम नहीं ले रहे हैं। ठीक है, for the last month the roads in Lajpat Nagar have been almost impassable, मतलब पिछले एक महीनों से वहां की अवस्था ऐसी हो गई है कि रोड का कंडीशन इतना खराब हो गया है कि उसको प्र-, पार कर पाना भी लोगों के लिए कठिनाइयों भरा हो रहा है, मुश्किल हो रहा है लोगों के लिए। तो क्या करना चाहिए भैया, तो आपको बताना चाहिए the situation is becoming worse, वहां की अवस्था कैसी हो रही है, एकदम बदतर होते जा रही है। अब लोग आ ही जा नहीं पाएगा तो क्या होगा, स्थिति कैसी है, बदतर हो रही है। These there have been multiple accidents happening due to this condition, इसी कारण वहां पर बहुत सारे लोगों को एक्सीडेंट हो जा रहा है। अरे भैया कोई गाड़ी चला के जाएगा, सड़क ठीक नहीं होगी तो क्या होगा, आप जाएंगे और एक्सीडेंट हो सकता है, चांसेस है कि एक्सीडेंट हो जाए। अगर बारिश हो जाएगी तो पानी जम जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि रोड कितना गड्ढा है, कम गड्ढा है, ज्यादा गड्ढा है, खराब हो गया ना रोड, तो आपको बैलेंस नहीं मिलेगा और गलती से आप गिर भी सकते हैं। तब क्या करना पड़ेगा भैया, आपको रिक्वेस्ट करना पड़ेगा Editor साहब को। तो रिक्वेस्ट कीजिए, कैसे, I request you to highlight the seriousness of the matter. इस मैटर के सीरियसनेस को, गंभीरता को समझते हुए क्या कीजिए, आप आपको प्रार्थना करते हैं कि आप क्या कीजिए, इन योर एस्टीम न्यूज़पेपर, आप अपने इतने जो, अ, रेप्यूटेड और अपना इतना आदर भरा बाजार में टाइम्स ऑफ इंडिया का जो रैपो है वो बहुत बेहतरीन है। इतने बेहतरीन में क्या कीजिए, आपसे निवेदन है कि थोड़ा सा क्या कर दीजिए, इस मुद्दे के गंभीरता को समझकर उसमें प्लीज छाप दीजिए, ठीक है। So that the road may be put in through repair without further delay, ताकि वहां पर लोग बिना समय गंवाए इस सड़क को बनवाने का काम कर दें। जब सब कुछ काम हो गया तो लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, thanks करते हैं भैया। तो thank you your sincerely Ganesh Arora, वहां का रेसिडेंट है, Lajpat Nagar phase 2 new Delhi. ठीक है दोस्त, इस तरह से हम लोग समझते हैं, इसको लिखते हैं। तो इस तरह से हम लोग लिखेंगे बाबू। क्या करते हैं, एक और Letter to Editor को समझने की कोशिश करते हैं। हम आपको जानबूझ के ये दे रहे हैं बाबू ताकि आप समझ जाएं कि कैसे इसको लिखते हैं। इसको अपने नोटबुक पर जरूर नोट कर लीजिएगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही एक तरीका है लिखने का, तरीका बहुत सारा हो सकता है बाबू, ठीक है, तरीका बहुत सारा हो सकता है। आपको क्या करना है, हम तो सिर्फ एक पैटर्न दे रहे हैं कि ऐसे लिखा जाता है, आप चाहें तो उसको दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। एक और देते हैं आपको, उसको भी ट्राई करके देखते हैं, आप कोशिश कीजिएगा बाबू समझने का, ठीक है। इसको हम लोग इरेज करते हैं। दूसरा एक Letter to Editor देखते हैं। पिछला हम लोग जैसे भी देखे बिल्कुल वैसा ही है। एक दूसरा केस है, अ, ये एक एग्ज़ाम में आया हुआ था, वही केस हम लोग लिए हैं। उस एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन था कि एक, अ, लड़की है जिसका नाम अंजलि राज है और वो न्यू दिल्ली में रहती है और कोविड नाइन्टीन के समय जो पैंडेमिक था उसके समय जो लोग, अ, सोशल डिस्टेंसिंग या फिर, अ, मास्क लगाना, सैनिटाइज़र यूज़ करना, उसके लिए जो अवेयरनेस क्रिएट करना था उसके बारे में ये लेटर लिखना था, ठीक है बाबू। तो ये उसका टाइटल था। जैसा कि हम लोग देखें कि सबसे पहले सेंडर एड्रेस हम लोग यहाँ लिख लिए, ये हमारा सेंडर एड्रेस है। फिर एक लाइन छोड़, देखिए 2020 का क्वेश्चन था इसलिए हम इसको वही मेंशन किए हैं, ठीक है। जैसा समय रहेगा उसके हिसाब से आप लिखिएगा। यहाँ पर कंडीशन दूसरा भी हो सकता है बाबू, हम तो यहाँ कोविड नाइन्टीन लिखे हैं, हो सकता है एग्जाम में कुछ और आ जाए, ठीक है। एग्जाम में कोई भी कंडीशन आ सकता है। जैसे पिछले लेटर में हम आपको बताया कि रोड खराब है, अरे पॉल्यूशन के बारे में आ सकता है, किसी और दो कोई चाइल्ड लेबर आ सकता है, कोई भी कंडीशन हो सकता है, बट लिखने का पैटर्न हमको यही मेंटेन करना है, ठीक है दोस्त। तो इसका ख्याल रखिएगा। हम एक इशू है, हम बस एक इशू को हम आपके सामने लिख के दिखा दे रहे हैं। Editor जिसको भेज रहे हैं, डेट डाल दिए हैं यहाँ पर, ठीक है। Editor जिसको चिट्ठी भेजना है, मान लो इंडियन एक्सप्रेस को भेजना है, उसमें मेंशन नहीं था किस पेपर को लिखना है, तो हम सोचे कि उसको लिखे टाइम्स ऑफ इंडिया को, इसको लिख देते हैं इंडियन एक्सप्रेस को, क्लियर है। फिर उसके बाद एक यहां पर भी एक, ठीक है, सब्जेक्ट हम लोग यहां लिख दिए हैं to create awareness about COVID nineteen, ठीक है, जैसा क्वेश्चन में था हम उसके हिसाब से डेट डाल के लिख दिए। रिस्पेक्टेड सर, With due respect, I, Anjali Raj, am writing this letter to let you know about my concern with COVID-19 awareness. मतलब आदर के साथ मैं अंजलि राज इस ये, अ, ये वाला जो लेटर है इसको मैं लिख रही हूं। क्यों लिख रही हूं भाई? To let you know about my concern with COVID nineteen awareness. मतलब कोविड नाइन्टीन अवेयरनेस से संबंधित जो मेरा उससे जो कंसर्न है मैं उसको आपको बताना चाहती हूँ, आपको उसके अवेयर करना चाहती हूँ। क्या? I wish to highlight, highlight किसको? इस इशू को हाईलाइट करना चाहती हूँ। क्या? This issue through the columns of your esteemed newspaper. आपके इस इतना, आ, बाजार में जो आपका जो वैल्यू है आपके पेपर का इतना बेहतरीन है, इस कारण से मैं क्या चाहती हूँ कि आपके पेपर में एक कॉलम के माध्यम से मैं अपनी बात को लोगों के सामने रखना चाहती हूँ, हाईलाइट करवाना चाहती हूँ। क्लियर है? ऐसा। This hazardous infection is still not being taken seriously. मतलब इतना जो खतरनाक है, हैजार्डस है, बहुत मतलब टॉक्सिक है ये बीमारी जो है, इन्फेक्शन जो है, ये अभी भी लोग इसको क्या कर रहे हैं, गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। विदाउट द रिक्वायर्ड मास्क, मतलब बिना जो मास्क चाहिए हमको, बिना मास्क के, and sanitizer many people are walking down the streets. लोग आराम से सड़कों पे खुलेआम घूम रहे हैं, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं भैया, आराम से घूम रहे हैं, मास्क नहीं लगा रहे हैं, सैनिटाइजर यूज नहीं कर रहे हैं और आराम से गलियों में घूम रहे हैं। ये इशू है। They don't even keep the appropriate social distancing, मतलब फॉर their own safety, वो लोग अपनी सुरक्षा के लिए यहां तक कि सोशल डिस्टेंसिंग, मतलब सामाजिक एक दूरी, हम लोग क्या बोलते थे, मोदी साहब का स्टेटमेंट था ना भैया, दो गज की दूरी बना के रखो, तो वो अपना सोशल डिस्टेंसिंग को भी मेंटेन नहीं कर रहे हैं। तो क्या है, देखिए इसमें लिखने के लिए हम लोग बहुत सारी बातें लिख सकते थे, लेकिन क्या है कि हमारा जो नंबर है, हमारा जो नंबर ऑफ वर्ड्स है, उसके लिमिटेशंस को ध्यान में रखते हुए, हम लोग को अपना लेटर के वर्ड्स को ध्यान में रखते हुए हम लोग उसमें कोशिश किए हैं। ठीक है, इसमें लिखने के लिए बहुत सारी बातें हैं, आप बहुत सारा लिखेंगे, चार पेज भी लिख दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, घटेगा नहीं, टॉपिक और ज़्यादा भी लिखा सकता है, बट हम उतना ही लिखे हैं जितना से मेरा काम चल जाए। Lockdown and curfew are insufficient to control these two eager individuals. मतलब लॉकडाउन लग रहा है, सरकार लॉकडाउन लगाई, कर्फ्यू लगाई, सरकार अपनी तरफ से बहुत सारा कोशिश कर रही थी, फिर भी लोग ध्यान नहीं दे रहे थे। मतलब लॉकडाउन और कर्फ्यू से ये भी इनसफिशियंट है इस लोगों को कंट्रोल करना।
तो लोग कैसे कंट्रोल होंगे भैया? जब तक लोग नहीं चाहेंगे वो कंट्रोल नहीं होंगे। समझ में आ रहा है? आपके दबाव में आकर लोग थोड़ा देर के लिए डर सकते हैं आपसे, लेकिन जब तक खुद का इच्छा अलाउ नहीं करेगा, खुद का मन नहीं बोलेगा, तब तक लोग इसको फॉलो नहीं करेंगे। I would be grateful, मैं बहुत अपने आप को धन्य समझूंगा कि if you could personally check into the situation, कि आप खुद से इस सिचुएशन जो, जो परिस्थिति है आप खुद उसको चेक कीजिए, देखिए, एंड असिस्ट अस, मतलब हम लोगों को सहायता कीजिए, हम लोग को गाइड कीजिए in promoting awareness campaign around the nation, मतलब पूरे देश में इसके लिए जो कैंपेन चलाइए, मतलब एक अभियान चलाइए ताकि लोग इसके गंभीरता को समझें, इसके सीरियस, सीरियसनेस को समझें और लोग इसको फॉलो करें। किसके लिए? For the good of the nation, ताकि हमारा जो देश है, हमारा जो राष्ट्र है, इस खतरनाक पैंडेमिक से अपने आप को बचा सके। देश थोड़ी बचाएगा, देश किससे बनता है? हमसे बनता है। अगर हम बचे रहेंगे तो मेरा देश बचा रहेगा। उसके लिए thank you, your sincerely Anjali Raj. क्या लिखे हैं? A responsible citizen of India, Bharat का एक जिम्मेदार नागरिक। ठीक है दोस्त, इस तरह से क्या हो जाता है कि हम लोग अपने लेटर को इस तरह से लिखना चाहेंगे और इस तरह से लिखना सीखेंगे। आप क्या कीजिएगा, आपके पास जो भी किताब होगी भैया 75 तरह का Letter to Editor आएगा, अलग-अलग टॉपिक के साथ आ सकता है। आपको क्या करना है, इस तरह से हम लोग को लिखना है। ये तो फिक्स है, सब्जेक्ट लिखना है फिक्स है, रिस्पेक्टेड शुरू में थोड़ा सा आपको अपना डिटेल देना है, जैसे इंट्रो देते हैं, उसके बाद क्या करना चाहते हैं। अगर आप चाहें तो ये वाला को एकदम कंफर्म किसी भी लेटर में लिख सकते हैं। ये जो पहला स्टैंजा है इसको किसी भी Letter to Editor में छाप दीजिए, एकदम पूरा एकदम कट कॉपी पेस्ट कर दिए। खाली यहाँ टॉपिक ध्यान में रखिएगा कि ये टॉपिक जो है my concern with COVID nineteen awareness जो ये लिखा हुआ है, सब्जेक्ट यहाँ लिखिएगा, बाकी इस पूरा को क्लियर कर दीजिएगा। फिर इस टॉपिक को यहाँ पर क्या कर देना है, इसके कुछ पॉइंट्स को जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सब्जेक्ट को एक्सप्लेन कर दीजिएगा। और लास्ट में क्या कर दीजिएगा भैया, ये इसको लिख सकते हैं आप चाहें तो, हाँ फॉर गुड, क्योंकि ये हमारा अवेयरनेस के लिए था, यहाँ पर कुछ और के लिए रहेगा, उसके हिसाब से इसको आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से हम लोग Letter to Editor सीख ले बाबू। अगले वीडियो में हम लोग एक दूसरे टॉपिक के साथ आएंगे और उसको भी सीखेंगे। प्रैक्टिस करते रहिए, keep studying, thank you.